दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, राज्य में अब टीका के लिए देना होगा सिक्योरिटी कोड। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने वालों के लिए आज से नई व्यवस्था, चार अंकों का सिक्योरिटी कोड से होगी पहचान। जी हाँ, कोरोना के टीका के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का नियम बदल गया है। अब ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के बाद रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आए चार अंकों का सिक्योरिटी कोड बताना होगा। इसी के आधार पर वैक्सीनेशन होगा। स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है और आठ मई से कोविन पोर्टल पर नया फीचर भी जोड़ दिया जाएगा। पटना के प्रतिरक्षण पदाधिकारी डॉक्टर एसपी विनायक का कहना है कि टीकाकरण में जो भी बदलाव आते हैं उन्हें सेंटर को अपडेट कर दिया जाता है। सिस्टम को लगातार अपडेट किया जा रहा है। अभी 18 प्लस के टीकाकरण को लेकर भी तैयारी चल रही है। आपको बता दें कि भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय ने ऐसे कई अड़चनों को दूर करने और नागरिकों को असुविधा से बचाने के लिए कोविन पोर्टल के कोविन एप्लीकेशन में चार अंकों वाला सिक्योरिटी कोड शुरू करने का फैसला किया है। अब पहले पुष्टि की जाएगी कि टीका के लिए आया व्यक्ति पात्र है या नहीं। इसके बाद उससे टीका लगाने के पहले चार अंकों वाला सिक्योरिटी कोड पूछा जाएगा, जिसके बाद उसे टीका लगाया जाएगा। अगली बड़ी खबर, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने जारी किया हेल्पलाइन नंबर, शिकायत और मदद के लिए इस नंबर पर करे कॉल। बिहार में कोरोना वायरस के मामले में वृद्धि का सिलसिला जारी है। इसी बीच बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने शुक्रवार को ट्वीट करके लोगों के लिए एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। इस पर लोग 24 घंटे में कभी भी कॉल करके सहायता, सलाह या मदद मांग सकते हैं। मंत्री ने कहा, मिलकर संग कोरोना से जीतेंगे जंग। कोविड 19 के संबंध में शिकायत, सुझाव एवं परामर्श हेतु डायल करें one zero seven zero COVID nineteen helpline number. Bihar BEd संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन की तारीख बढ़ी, परीक्षा की नई तारीख घोषित। जी हां, बिहार के सरकारी और निजी बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए आवेदन फॉर्म की तारीख को बिना विलंब शुल्क के साथ आगे बढ़ा दिया गया है। इसके साथ ही परीक्षा की तारीख भी आगे बढ़ा दी गई है। अब संयुक्त बीएड प्रवेश परीक्षा में बिना विलंब शुल्क के आवेदन की तिथि 25 मई कर दी गई है। विलंब शुल्क के साथ 28 मई तक आवेदन कर सकते हैं। अब परीक्षा 15 जून को होगी। इसके लिए आधिकारिक वेबसाइट पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है। नोटिफिकेशन में पूरा रिवाइज शेड्यूल जारी कर दिया गया है।
शिक्षा मंत्री का ऐलान, अगले दो हफ्ते के अंदर सभी शिक्षा मंत्रियों को वेतन का हो जाएगा भुगतान। जी हां, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने शुक्रवार को कहा कि राज्य के सभी शिक्षा कर्मियों के बकाया वेतन का भुगतान दो सप्ताह के अंदर जाएगा। उन्होंने कहा कि यह सही है कि पिछले दो तीन महीने से वेतन भुगतान के लंबित रहने के कारण शिक्षा कर्मियों की बदहाली है। सरकार उनके कठिनाइयों के प्रति जागरूक एवं संवेदनशील है। इसके मद्देनजर प्राथमिक, मध्य, माध्यमिक विद्यालयों के अलावा विभिन्न विश्वविद्यालयों के शिक्षक एवं शिक्षकेतर कर्मियों के वेतन भुगतान की राशि का स्वीकृत्यादेश निर्गत किया जा चुका है। अगली बड़ी खबर, दानापुर भागलपुर समेत तीन जोड़ी ट्रेनों को अगले आदेश तक किया रद्द। पूर्व मध्य रेलवे ने कोरोना संक्रमण के बढ़ते हुए खतरे को देखते हुए कई गाड़ियों को रद्द कर दिया है। पूर्व मध्य रेल के मुख्य यात्री परिचालन प्रबंधक ने तीन जोड़ी स्पेशल ट्रेनों को सात मई से अगले आदेश तक रद्द कर दिया है। उन्होंने सूचना जारी करके तीनों ट्रेनों को रद्द होने की जानकारी दी है। गाड़ी संख्या zero two zero one nine और zero two zero two zero Howrah Ranchi Howrah special train के सभी फेरों को रद्द कर दिया गया है। उधर गाड़ी संख्या zero two double three nine और गाड़ी संख्या zero two three four zero Howrah Dhanbad Howrah special train रद्द कर दी गई है। वहीं दानापुर से रोज खुलने वाली भागलपुर दानापुर भागलपुर स्पेशल ट्रेन को भी रद्द कर दिया गया है। गाड़ी संख्या zero three four zero one और zero three four zero two Danapur से भागलपुर के बीच रोजाना चलाई जाने वाली इस ट्रेन को रद्द करने की सूचना जारी कर दी गई है। बाढ़ और सुखाड़ की तैयारियों के लिए सीएम नीतीश ने की बैठक, अधिकारियों को दिए कई बड़े निर्देश। जी हां, अभी कोरोना को लेकर मुश्किलें कम नहीं हुई है, लेकिन दूसरी मुसीबत से निपटने की तैयारी शुरू हो गई है। नीतीश कुमार ने कल बिहार में हर साल आने वाले बाढ़ के प्रबंधन को लेकर मीटिंग की। शुक्रवार को सीएम आवास में संभावित बाढ़ और सुखाड़ की पूर्व तैयारियों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समीक्षा बैठक की गई। इसमें आपदा प्रबंधन विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने बताया कि संभावित बाढ़ और सुखाड़ की पूर्व तैयारी को लेकर मानक संचालन प्रक्रिया यानी एसओपी अनुसार बाढ़ आपदा प्रबंधन किया जाएगा। उन्होंने एनडीआरएफ और एसडीआरएफ प्रतिनियुक्त नाव, पॉलीथीन सीट, राहत सामग्री की उपलब्धता, बाढ़ स्थलों की भी जानकारी दी। साथ ही सीएम नीतीश ने अधिकारियों को कई बड़े निर्देश भी दिए हैं, जिसमें हर वर्ष की तरह इस बार भी बाढ़ एवं सुखाड़ की संभावनाओं को देखते हुए पूरी तैयारी रखे। बाढ़ की स्थिति में प्रभावित क्षेत्रों का टीम बनाकर सही आकलन कराए। साथ ही प्रभावित लोगों की सूची बनाते समय पूरी पारदर्शिता बरती जाए ताकि कोई भी पीड़ित लाभ से वंचित न रह जाए। बाढ़ से सुरक्षा के लिए बचे हुए सभी कटाव निरोधक कार्य एवं बाढ़ सुरक्षात्मक कार्य को जल्द से पूरा करें। बाढ़ के दौरान तटबंधों की निगरानी के लिए विशेष सतर्कता बरती जाए, इसके लिए गश्ती कार्य नियमित रूप से हो सके। सभी विधायकों एवं विधान पार्षदों से उनके क्षेत्रों के संबंध में भी जल्द से जल्द उनसे सुझाव ले और उस पर अमल करे। और फिर उन्होंने कहा कि ग्रामीण सड़कें जो पहले से क्षतिग्रस्त है उनकी भी मरम्मती जल्द से जल्द करे।
अगली बड़ी खबर, बिहाटा कोविड अस्पताल आज से सेना के हवाले, दिल्ली से पहुंचे 80 सदस्यीय मेडिकल टीम, पहले चरण में 100 बेड का अस्पताल शुरू होगा। जी हां, ईएसआई बिहाटा कोविड अस्पताल शुक्रवार से सेना के हवाले हो जाएगी। इसके लिए 80 सदस्यीय चिकित्सा कर्मियों का दल विशेष विमान से पटना पहुंच गया है। इसमें 25 विशेषज्ञ डॉक्टर, अन्य पैरामेडिकल और नर्सिंग स्टाफ है। सैन्य अधिकारियों के दल ने गुरुवार को बिहाटा अस्पताल का निरीक्षण भी किया था। अगले दो दिनों में यहां 100 बेड का अस्पताल शुरू किया जाएगा। एक सप्ताह में इसे बढ़ाकर 300 बेड किया जाएगा। इसके बाद परिस्थिति के हिसाब से यह संख्या 500 बेड की की जाएगी। आपको बता दें कि सेना के कुल 140 चिकित्सा कर्मी यहां तैनात होंगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है कोरोना, एक दिन में मिले तेरह हजार चार सौ छियासठ नए संक्रमित। जी हाँ, बिहार में कोरोना वायरस के मामले लगातार वृद्धि हो रही है। राज्य में तेरह हजार चार सौ छियासठ नए कोरोना संक्रमित की पहचान पिछले 24 घंटे में हुई है। पटना सहित नौ जिलों में 500 से अधिक नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। पटना में सर्वाधिक 2410 नए संक्रमित मिले हैं, जबकि भागलपुर में 512, मुंगेर में 603, मुजफ्फरपुर में 630, नालंदा में 548, सारण में 509, सुपौल में 513, वैशाली में 509 और पश्चिमी चंपारण में पाँच नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। बिहार के प्रख्यात चिकित्सक डॉक्टर मोहन मिश्रा का निधन, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जताया शोक। जी हां, बिहार के प्रख्यात चिकित्सक पद्मश्री डॉक्टर मोहन मिश्रा का हार्ट अटैक से निधन हो गया। दरभंगा जिले के लहरियासराय के बंगाली टोला स्थित आवास में उन्होंने अंतिम सांस ली। पद्मश्री डॉक्टर मोहन मिश्र के निधन पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शोक जताया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने शोक संदेश में कहा कि पद्मश्री डॉक्टर मोहन मिश्रा जी का निधन दुखद है। वे प्रख्यात चिकित्सक थे। कालाजार पर शोध के लिए उन्हें 2014 में पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था। बड़ी खबर, कोरोना के कारण इस साल भी गांधी मैदान में नहीं होगी ईद की नमाज, घर पर ही इबादत करेंगे लोग। जी हाँ, कोरोना संक्रमण के बीच रमजान का पावन महीना चल रहा है। कुछ दिनों के बाद मुस्लिम समुदाय के लोग ईद का त्यौहार मनाएंगे, लेकिन बिहार में 15 मई तक लगे लॉकडाउन को देखते हुए ईदैन कमेटी गांधी मैदान ने बड़ा ऐलान किया है। ईदैन कमेटी ने इस साल भी शरई और देश के कानून का पालन करते हुए गांधी मैदान में ईद की नमाज नहीं होने का ऐलान किया है। आपके जानकारी के लिए बता दें कि गांधी मैदान में करीब चालीस हजार लोग नमाज अदा करने को आते हैं। जो भी मुख्यमंत्री होते हैं वे यहाँ ईद मिलन करने के लिए आते हैं। नमाज के लिए जिला प्रशासन से अनुमति ली जाती है, लेकिन इस साल कोरोना को देखते हुए ये कार्यक्रम नहीं होने वाला है।
बड़ी खबर, कोरोना को मात देने में गुजरात से आगे बिहार, 24 घंटे में तेरह हजार तीन सौ चौसठ ने दी कोरोना को मात, रिकवरी रेट में देश भर में टॉप टेन में आया बिहार। जी हाँ, कोरोना को तेजी से मात देने वाले टॉप टेन राज्यों में बिहार भी शामिल है। 24 घंटे में इन 10 राज्यों का रिकवरी रेट बहत्तर प्रतिशत रहा है। बिहार में 24 घंटे में तेरह हजार तीन सौ चौसठ लोगों ने कोरोना को मात दी है। हालांकि देश में बिहार का नंबर नौवें स्थान पर है, लेकिन कोरोना के बढ़ते मामले के बीच इसे काफी सुखद बताया जा रहा है। बिहार में 15 जून के बाद मुखिया जी का पावर खत्म, पंचायत प्रतिनिधियों का अधिकार अफसरों के पास, गांवों के लोगों का काम बीडीओ, डीडीसी और डीएम देखेंगे। जी हाँ, बिहार में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव पर लगभग पूरी तरह से ग्रहण लग गया है। ऐसे में बिहार की त्रिस्तरीय पंचायत का कामकाज 15 जून के बाद जनप्रतिनिधियों के जिम्मे नहीं बल्कि अधिकारियों के हाथ में चला जाएगा। वार्ड से लेकर ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद तक की विकास योजनाएं बनाने और मंजूर करने का अधिकार प्रखंड से लेकर जिलों के अफसरों को देने की तैयारी सरकार कर रही है। पंचायती राज व्यवस्था के तहत होने वाले काम अफसर के जिम्मे होंगे। जब तक नवनिर्वाचित प्रतिनिधियों का शपथ ग्रहण नहीं हो जाता है तब तक पंचायत का पूरा काम अधिकारी ही देखेंगे। आपको बता दें कि 15 जून से पहले नया निर्वाचन नहीं होने की स्थिति में मुखिया, सरपंच, वार्ड पार्षद सहित त्रिस्तरीय पंचायत समिति के अधिकार ले लिए जाएंगे और उनकी जगह बीडीओ, डीडीसी और डीएम को जिम्मेदारी दी जाएगी। बिहार के पूर्वी हिस्से में बारिश और ओले गिरने के आसार, जाने अगले 48 घंटे कैसे रहेगा सूबे का मौसम। बिहार में तेज गर्मी के बाद अब पिछले कुछ दिनों से मौसम का मिजाज बदल सा गया है। पिछले तीन दिनों से यहाँ आंधी और बारिश की स्थिति बनी हुई है। वहीं अगले दो दिनों तक अभी ऐसे ही मौसम के आसार बने हुए रहेंगे। सूबे के पूर्वी भाग में अगले 48 घंटे में मेघ गर्जन के साथ बारिश और ओले गिरने के आसार है। वहीं राज्य के प्रमुख शहरों का तापमान सामान्य से भी नीचे चला गया है। वहीं उत्तर बिहार में दो दिनों तक आसमान में बादल छाए रहेंगे। नीतीश सरकार का ऐलान, पीला कार्डधारी 25 लाख परिवारों को 35-35 किलो मुफ्त में अनाज, केंद्र की दो महीने मुफ्त में मिलने वाले अनाज से अलग है योजना। जी हाँ, पीला कार्ड लाभुकों को बिहार सरकार इस माह प्रति परिवार 35 किलो अनाज मुफ्त में देगी। ऐसे कार्डधारियों की संख्या राज्य में पच्चीस लाख एक हजार है। इसके अलावा सभी सफेद कार्डधारियों को प्रति सदस्य पाँच पाँच किलो अनाज केंद्र व इतना ही अनाज राज्य सरकार की ओर से मुफ्त में मिलेगा। केंद्र की ओर से मुफ्त अनाज दो महीने तक दिया जाएगा।
और अंत की बड़ी खबर, कर्मचारी चयन आयोग ने एसएससी सीजीएल 2020 और सीएचएसएल 2020 टीयर वन की परीक्षाएं स्थगित की। जी हाँ, कर्मचारी चयन आयोग ने कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल यानी कि सीजीएल टीयर वन और SSC higher secondary ten plus two level CHSL tier one की परीक्षाएं अगले आदेश तक स्थगित कर दी है। एसएससी की वेबसाइट ssc.nic.in पर इस संबंध में 7 मई 2021 को नोटिस जारी किया गया है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि वर्तमान में हमारे देश में स्वास्थ्य मंत्री कौन है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।